Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. आज का वीडियो हम लोग 2nd grade exam को लेकर बात करेंगे कि यहाँ पर क्या क्वालिफिकेशन मांगी गई है, कितनी आयु होनी चाहिए, सिलेबस क्या होगा, कितने paper होते हैं और कौन-कौन एलिजिबल है, यहाँ क्या-क्या सब्जेक्ट रहेंगे, तो सभी हम बात करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं आप लोगों को ये बता दूँ कि बच्चे जो हैं वो कमेंट करते हैं बहुत सारे, तो इनके आंसर जो है वो पढ़ाते वक्त मैं नहीं दे पाती हूँ क्योंकि थोड़ा सा डाइवर्ट हो जाता है माइंड, तो हम उस चीज़ पर फोकस नहीं कर पाते हैं जो चीज़ आपको बतानी होती है। लेकिन मैं कमेंट सभी, सभी के पढ़ती हूँ और जितने भी क्वेश्चन होते हैं उनके आंसर जो है वो नेक्स्ट वीडियो में देती हूँ। तो जो भी क्वेश्चन आपके कल के वीडियो में थे वो सभी यहाँ पर आप लोगों को आंसर मिल जाएँगे। मोस्टली क्वेश्चन यही थे कि क्या हम एलिजिबल हैं, हमारे पास ये सब्जेक्ट है, ठीक है। तो यहाँ पर सभी सब्जेक्ट की बात भी मैं करने वाली हूँ जिससे कि आपके डाउट क्लियर हो जाएँगे। तो देखिए, सबसे पहले आप लोगों की योग्यता के बारे में बात करें तो योग्यता के लिए आप लोगों ने ग्रेजुएशन की है, बीएड किया है, ठीक है। ग्रेजुएशन प्लस बीएड जिसने भी किया है तो वहां एलिजिबल हैं, यहाँ पर आप लोग एलिजिबल हैं जिसने स्नातक और बीएड किया है। अब स्नातक में भी क्या-क्या सब्जेक्ट रहेंगे उसकी बात करते हैं। तो अनिवार्य शैक्षणिक योग्यता, देखिए नंबर वन पर अनिवार्य शैक्षणिक योग्यता, यदि आपने ग्रेजुएशन में हिंदी या अंग्रेजी या गणित, संस्कृत, उर्दू, पंजाबी या सिंधी, इसमें से एक सब्जेक्ट आपका ग्रेजुएशन में रहा हो, भले ही आप लोगों के बीएड में ना रहा हो, ठीक है, तो उसकी परवाह नहीं करनी है। ग्रेजुएशन में कंपलसरी है इन सब्जेक्ट में से होना। तो यदि आपने एक हिंदी, चाहे आप ग्रेजुएशन में रही हो, चाहे अंग्रेजी रही हो, चाहे गणित रहा हो, चाहे संस्कृत रहा हो, चाहे उर्दू रहा हो, चाहे पंजाबी या सिंधी यदि है और उसके साथ बीएड किए हुए हैं, तो आप लोग 2nd grade के एग्जाम के लिए एलिजिबल हो। नेक्स्ट बात करते हैं विज्ञान विषय के लिए, साइंस के लिए देखिए क्या-क्या सब्जेक्ट होने चाहिए। यहाँ पर देखिए ग्रेजुएट होना चाहिए। यहाँ पर दो सब्जेक्ट, दो सब्जेक्ट की बात हो रही है जो कि ऊपर नहीं थी। यहाँ केवल हिंदी था, अंग्रेजी था, गणित था, संस्कृत था, उर्दू और पंजाबी। लेकिन साइंस वालों के लिए क्या है कि उनके दो सब्जेक्ट कंपलसरी हैं। ग्रेजुएशन में फिजिक्स केमिस्ट्री हो या केमिस्ट्री जूलॉजी हो या जूलॉजी बॉटनी हो, माइक्रोबायोलॉजी हो, बायोटेक्नोलॉजी हो एंड बायोकेमिस्ट्री हो और बीएड किए हुए हो, ठीक है। तो इनमें से जितने भी सब्जेक्ट हैं, दो सब्जेक्ट कंपलसरी है।
ठीक है, क्लियर हुई होगी आप लोगों को बात। नेक्स्ट देखिए, सामाजिक विज्ञान विषय के लिए एसएसटी वालों के लिए क्या है, यहाँ पर भी साइंस वालों की तरह ही है कि दो सब्जेक्ट आपके बीए में होने चाहिए, history, geography, economics, political science, sociology, public administration, philosophy. ठीक है, तो ये सब्जेक्ट जो है इनमें से दो सब्जेक्ट कंपलसरी है। ठीक है, और प्लस बीएड तो है ही। ठीक है, तो ये चीज आप लोगों को क्लियर हुई होगी। कुछ बच्चे जो कॉमर्स के बच्चे थे वो कह रहे थे कि हम लोग एलिजिबल हैं क्या, तो देखिए मुझे नहीं लगता है कि कॉमर्स के बच्चे एलिजिबल हैं, क्योंकि उनके पास एक सब्जेक्ट होता है Economics, वो तो यहाँ पर मेंशन है, लेकिन बाकी बिजनेस और कॉमर्स या अकाउंटेंसी ये सब्जेक्ट जो है वो यहाँ पर बिल्कुल भी शो नहीं है। तो इतना आप लोगों को पता लग गया होगा कि 2nd grade के लिए आप लोग एलिजिबल नहीं हैं। और यदि आप इनमें से किसी सब्जेक्ट Economics के साथ कोई सब्जेक्ट आपका मैच हो रहा है तो आप लोग एलिजिबल हैं। जहां तक यहाँ पर एलिजिबल नहीं हो, लेकिन 1st grade में आप लोगों को ऑप्शन मिलता है, वहां पर आप लोग अप्लाई कर सकते हो। और एक ऑप्शन होता है कि reet में लेवल 1 का एग्जाम आप लोग भर सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पर उन बच्चों का भी डाउट क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट देखिए, आयु सीमा। आयु सीमा कितनी रहनी चाहिए, ये सभी इंफॉर्मेशन आपको तैयारी से पहले पता होनी चाहिए। आयु सीमा यहाँ पर देखिए 18 वर्ष से 40 वर्ष। ठीक है, तो सभी बच्चे इसमें मैक्सिमम सभी आ जाते हैं और छूट भी दी गई है। ठीक है, तो यहाँ पर छूट जो है वो सभी को अपनी अपनी कैटेगरी की दी गई है, 5 साल, 10 साल। ठीक है, और देखिए निःशक्त जन जो है सामान्य में है यदि 10 साल, पिछड़ा अति पिछड़ा वर्ग है तो उन्हें 13 साल, बाकी 15 साल, यानी उम्र जो है वो आपकी 18 से 40 साल तो है, इसके अलावा भी छूट दी गई है। अब हम बात करेंगे कि इसमें कितने paper होते हैं। तो यहाँ पर देखिए 2 paper होते हैं। यहाँ पर कितने paper होते हैं? 2 paper होते हैं, जिसमें paper 1 जो है वो सभी के लिए कंपलसरी है, चाहे वो आर्ट्स का हो, चाहे वो साइंस का हो या कोई भी सब्जेक्ट का कर रहा हो, जो कि आप लोगों को मैंने अभी बताए थे। तो सभी को paper 1 जो है वो देना होगा और इसमें बहुत अच्छे मार्क्स से क्वालिफाई करना होगा, क्योंकि यही paper है जो कि आप लोगों को ऊपर भी पहुंचा सकता है और नीचे भी। ठीक है, तो इतनी बात जो है वो आप लोग बहुत ध्यान से सुन लें। बाकी सेकंड paper के बारे में हम अभी बात करेंगे। तो देखिए 2 paper होते हैं, जिसमें paper 1 जो है वो आपका कितने मार्क्स का है, 200 मार्क्स का। यहाँ आपके 100 क्वेश्चन जो है वो पूछे जाएंगे और हर क्वेश्चन जो है वो 2 नंबर का होगा, यानी 200 मार्क्स।
तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर कितना है, 200 मार्क्स का है और दो घंटे का paper होता है, 100 क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। paper में देखिए क्या-क्या पूछा जाएगा, geographical, historical, cultural and general knowledge of rajasthan, ठीक है। rajasthan का भूगोल पूछा जाएगा, इतिहास पूछा जाएगा, कल्चर पूछा जाएगा और सामान्य ज्ञान किसका, rajasthan का। और ये बहुत ही मार्क्स हैं, 80 मार्क्स का पूछा जाएगा, यानी 40 क्वेश्चन पूछे जाएँगे। नेक्स्ट देखिए करंट अफेयर ऑफ rajasthan, ये कितने का है, ये मात्र 10 क्वेश्चन होंगे 20 मार्क्स के, ठीक है, लेकिन फिर भी कुछ भी इग्नोर नहीं करना है। फिर है general knowledge of world and India, तो जीके पूछा जाएगा विश्व का और भारत का, कितने नंबर का, 60 नंबर का, यानी 30 क्वेश्चन। फोर्थ पर देखिए एजुकेशनल साइकोलॉजी, शैक्षिक मनोविज्ञान, तो ये चीज तो आप लोग reet में भी पढ़ चुके हैं, थोड़ा सा आगे बढ़कर यहाँ पर पूछा जाएगा, लेकिन आप लोगों को इसकी नॉलेज जो है वो काफी हो चुकी है। तो ये भी काफी मार्क्स हैं, 40 नंबर का आने वाला है, 20 क्वेश्चन पूछे जाएँगे। तो फर्स्ट paper जो कंपलसरी है ये आपका 200 मार्क्स का होगा, जो कि सभी के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल रहेगा इसका। नेक्स्ट देखिए, ये तो हो गई paper वन की जो सभी देंगे, और paper टू। नेक्स्ट देखिए paper टू की बात क्या है, the question paper will carry maximum 300 marks, ये होगा 300 नंबर का, ठीक है, इसमें 150 क्वेश्चन पूछे जाएँगे और 300 नंबर का होगा। और पहला जो था वो 200 मार्क्स का था, दो घंटे का, यहाँ पर 300 मार्क्स का है तो ये होगा ढाई घंटे का। देखिए अब इसमें क्या-क्या पूछा जाएगा सेकंड paper में, चाहे वो साइंस का हो, आर्ट्स का हो, ठीक है, कोई भी सब्जेक्ट जिसने लिया हो तो उनको अपने सब्जेक्ट की इलेवेंथ और ट्वेल्थ की बुक पढ़नी होगी जो 180 मार्क्स की आएगी, ग्रेजुएशन की पढ़नी होगी जो 80 मार्क्स की आएगी, ठीक है। बिल्कुल सीधे तरीके से मैं आप लोगों से बात करती हूँ कि इलेवन ट्वेल्थ की पढ़ोगे तो 180 मार्क्स और ग्रेजुएशन की 80 मार्क्स, ठीक है। Teaching method of relevant subject और टीचिंग मेथड भी आने वाला है जो कि आप लोग बहुत अच्छे से जानते भी हो, इसमें ज्यादा आपको मुश्किल भी नहीं आएगी, आप लोग अभी reet का एग्जाम देकर ही आए हो। एजुकेशनल साइकोलॉजी और यहाँ पर टीचिंग मेथड, ठीक है, आप लोगों के लिए बहुत आसान रहेगा ये। ये है 40 मार्क्स का, तो इनको सभी को इंक्लूड करते हैं तो ये 300 नंबर का हो जाता है, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि आप लोगों को यहाँ पर ग्रेजुएशन तक की बुक पढ़नी होगी। यदि सेकंड paper की बात करें तो इतना ज़्यादा मुश्किल नहीं होगा आप लोगों के लिए, ये मानिए, क्योंकि ट्वेल्थ तक तो आपको 2nd grade की तैयारी के लिए पढ़ना ही होगा। और ग्रेजुएशन की बुक जो कि आपके सब्जेक्ट की होंगी, जिसको आपने सब्जेक्ट चुना है, वो तो आप लोगों को आती ही होगी, आप लोग हाल ही में पढ़े भी होंगे इन बुक्स को, तो यहाँ तो आप लोगों को बिल्कुल दिक्कत नहीं आएगी। मान लीजिए जिसके hindi था ग्रेजुएशन में और उसने hindi से 2nd grade का ये फॉर्म डाला है, तो उसको इलेवन ट्वेल्थ की पढ़नी होगी और ग्रेजुएशन की पढ़नी होगी, तो बिल्कुल मुश्किल नहीं है। और जो सामाजिक अध्ययन की अगर बात करें तो उन लोगों के लिए इसके अंदर भी काफी सब्जेक्ट होते हैं, थोड़ी सी दिक्कत उन लोगों को आती है क्योंकि उनको एक्स्ट्रा पढ़ना होता है। तो बिल्कुल एक एक सब्जेक्ट की सिलेबस की बात वो हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में कि एसएसटी वालों को कितने सब्जेक्ट पढ़ने हैं। एसएसटी वालों को सेकंड paper के लिए आठ सब्जेक्ट पढ़ने होते हैं, ठीक है। सेकंड paper के लिए आठ सब्जेक्ट, जिसमें आपको इतिहास पढ़ना होगा, भूगोल पढ़ना होगा, राजनीति विज्ञान पढ़ना होगा, लोक प्रशासन पढ़ना होगा, समाजशास्त्र पढ़ना होगा, अर्थशास्त्र पढ़ना होगा, फिलोसॉफी पढ़ना होगा। ये सब्जेक्ट आप लोगों को पढ़ने होंगे। ज्यादा मुश्किल नहीं लगेगा। उसका रीजन है, उसका रीजन ये है कि जब हम ट्वेल्थ तक की बुक पढ़ लेते हैं तो हमारा लगभग आधा कोर्स तो complete वहीं पर हो जाता है। और सेकंड paper में आप लोगों को पहले ही पता है कि ग्यारहवीं बारहवीं की आप लोगों को एक, एक सौ अस्सी मार्क्स के लिए पढ़नी है, चाहे वो पॉलिटिकल साइंस हो, geography हो, history हो, या साइंस वालों की बात करें फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, ठीक है। तो आप लोग 2nd grade के टीचर बनेंगे, तो इसीलिए आप लोगों को ये सभी बुक्स जो पढ़नी होंगी। लेकिन बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है, बहुत टाइम है आप लोगों के पास, आराम आराम से चलेंगे। सबसे पहले हम यूट्यूब पर क्या करने वाले हैं, बुक्स ही फॉलो करेंगे। तो देखिए, ये मैंने आप लोगों से डिस्कस किया। तो paper वन की यदि बात करें तो यहाँ पर बहुत ज्यादा पार्ट जो है वो rajasthan gk का आने वाला है, ठीक है। तो आप खुद ही देख लीजिए कि यहाँ पर 80 और 20 यानी 100 मार्क्स, 200 में से 100 मार्क्स तो आपका क्या आएगा, rajasthan के जीके से संबंधित प्रश्न आएँगे। तो अब आप लोगों के कोई डाउट नहीं रहा होगा कि क्या योग्यता रहनी चाहिए। दोबारा से बता देती हूँ, ग्रेजुएशन प्लस बीएड कंपलसरी है। एज आपकी 18 से 40 तक होनी चाहिए। दो paper होंगे, एक paper जो है वो आपका 200 मार्क्स का, दूसरा 300 मार्क्स का। और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात यह है कि यहाँ पर reet के जैसा नहीं चलेगा कि 150 क्वेश्चन आएँगे तो आपको सभी पे टिक करने हैं, यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग होगी, ठीक है। इसीलिए बहुत अच्छे से एक एक पॉइंट जो है वो ध्यान से पढ़ना है, क्योंकि आपको भी पता है कि सिलेक्शन जब होता है तो एक नंबर ऊपर हो तो हम पास, एक नंबर नीचे हो तो हम फेल, ठीक है, चाहे किसी ने कितनी भी मेहनत की हो। तो इम्पोर्टेंट रहेगा आपके लिए हर चीज, कोई भी सब्जेक्ट को इग्नोर नहीं कर सकते हैं किसी भी paper में। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जहां पर सामाजिक विज्ञान में कौन-कौन से सब्जेक्ट आते हैं, सिलेबस टू द पॉइंट बात करेंगे, संस्कृत की, hindi की, अंग्रेजी की, साइंस की, गणित की, ठीक है, सभी के सिलेबस जो है वो अलग-अलग डाले जाएंगे। तो सभी अपने अपने सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग जो है सिलेबस अच्छे से देखना है। सबसे मेन होता है कि अपने सिलेबस को अच्छे से देखना और हर पॉइंट को ध्यान से देखना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.